ध्यान से सुनना राज ये गहरा, मैं धीरे से खोल रही हूँ, कानों से नहीं दिल से सुनना, मैं हिंदी में बोल रही हूँ। नमस्कार। HINDI DIWAS के अवसर पर इस विशेष परिचर्चा कार्यक्रम में आप सभी का मैं अनुराधा पांडे इस कार्यक्रम में स्वागत करती हूँ और साथ ही HINDI DIWAS के अवसर पर आप सभी को ढेरों शुभकामनाएँ देती हूँ। हिंदी हमारे दिल की भाषा, हिंदी हमारे रोजगार की भाषा, हिंदी हमारे संपर्क सूत्र की भाषा। हिंदी एक ऐसी भाषा जो कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक सभी को एक धागे में पिरोती है। तो क्या इस हिंदी को एक दिन या एक दिवस में समेटा जा सकता है? मेरे ख्याल से नहीं। और हिंदी को हिंदी एक दिन या एक दिवस के मोहताज भी नहीं है। तो ऐसे में क्यों ना अपनी भाषा को, अपनी ज़ुबान को हम एक दिन समर्पित करें और इसे एक दिन सलामी दें। आइए इसी क्रम में इस परिचर्चा को जो हमने आज आयोजित की है उसका हम शुभारंभ करें और इस परिचर्चा में आज हमारे साथ भाग ले रहे हैं डॉक्टर वी एम तिवारी जी, जो कि निदेशक हैं C S I R N G R I के और वहाँ पर ये निदेशक के रूप में कार्यरत हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
नमस्कार और आप सब लोगों को HINDI DIWAS की बहुत सारी शुभकामनाएँ।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने समय निकाला और हमारे साथ आप इस परिचर्चा में भाग लेने के लिए आए। हमारे साथ इस परिचर्चा में एक और मेहमान हैं जो हमारे साथ जुड़ेंगे। मैं स्वागत करती हूँ श्रीमती अनिता समर्थ जी का, जो कि सरकारी विद्यालय में वरिष्ठ हिंदी शिक्षिका के रूप में कार्यरत हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है मैडम।
नमस्ते, आप सबको HINDI DIWAS की शुभकामनाएँ।
मित्रों, मैं सोचती हूँ कि क्या हमारी एक भाषा होनी चाहिए या है, या हम कहाँ पहुँचे हैं भाषा के माध्यम से। तो इस परिचर्चा में हम ये सारे प्रश्न इनसे पूछने की कोशिश करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आज 20वीं सदी में, 21वीं सदी में हम कहाँ तक पहुँच पाए हैं। तो सर, सबसे पहले मैं आपसे ये प्रश्न पूछना चाहूँगी कि आपकी जो पढ़ाई हुई, आपकी जो शिक्षा दीक्षा हुई, वो किस भाषा में हुई? और भाषा के साथ-साथ अगर आपको कहीं भी भाषा को लेकर, आपकी जो शिक्षा दीक्षा की भाषा थी उसको लेकर कहीं कुछ कठिनाई आपने जो महसूस की हो अपने करियर को चुनाव करने में, करियर का जो चुनाव करते हैं हम लोग एक पढ़ने के टाइम पर, उसमें कहीं आपको लगा कि मुझे कुछ दिक्कत आ रही है?
मैं आपको आ, बहुत ही संक्षिप्त रूप से बताना चाहूँगा कि मेरी शिक्षा प्रारंभ में मेरे गांव के प्राथमिक विद्यालय से शुरू हुई। उसके बाद हम शहर में अपने हाई स्कूल के लिए आ गए, लेकिन जब हम स्नातक में पहुँचे तो हम उन कुछ भाग्यशाली लोगों में से थे जिनको यह मौका मिला कि काशी हिंदू विश्वविद्यालय जैसे संस्थान में दाखिला हो। और वह संस्थान मैं आपको ये बताने की कोशिश करूँगा कि ऐसे बना गया, बनाया गया और सोचा गया कि जहाँ पर एक तरफ तो आयुर्वेद है, दूसरी तरफ एडवांस टेक्नोलॉजी का जो है वहाँ पे संस्थान बनाया गया।
जी। जी।
तो इस तरह से सोचा गया कि एक तरफ तो हम ये अपनी बातों को अपनी भाषा में पढ़ें, लेकिन साथ में अपने ज्ञान को और अपनी शिक्षा को दूसरी भाषाओं के रूप में भी जानकारी हासिल करें और उसको प्रस्तुत कर सकें। इसलिए हमने पाया कि वहाँ स्नातक में ही जो है हमको अंग्रेजी माध्यम में पढ़ाना शुरू किया गया और साथ ही साथ जो है एक कंपलसरी इंग्लिश का भी कोर्स कराया गया। तो एक तरह से यह समन्वय था प्राचीन और आधुनिक भारत के निर्माण में।
आधुनिक भारत के। जी। तो अ, सर आपने जिस तरह से मतलब हिंदी में आपकी पूरी शिक्षा अ, स्कूली शिक्षा रही और उसके बाद फिर आप विज्ञान के क्षेत्र में आए, तो आज जब हम विज्ञान की बात करते हैं तो उसमें हम अ, क्या भाषा को लेकर कहीं आपको लगता है कि हम पीछे हैं?
मैं इसके लिए आपको कुछ बातें बताना चाहूँगा कि जो मानव है, जो व्यक्ति है और जो विज्ञान है, यह दोनों इस तरह से मिले जुले हैं कि हमारी जो क्यूरियासिटी या जो हमारी सोचने और जानने की क्षमता है, वो हमारी मातृभाषा से ही शुरू होती है।
जी। जी। जी, जी।
और इस कारण से ही आप शायद अभी आ, सुने होंगे और पढ़े होंगे कि जो हमारी नई शिक्षा नीति आ रही है उसमें इसका बहुत ही ज़्यादा तरह से बताया गया है कि हम अपनी मातृभाषा में ही अपनी शिक्षा का आरंभ करें।
जी।
तो जो समझ है, जो बच्चों की समझ किसी भी चीज़ के बारे में बढ़ाई जाती है, वह उनकी मातृभाषा में ही सबसे अच्छी होती है।
जी।
तो मुझे लगता है कि वह विज्ञान हो या सामाजिक ज्ञान हो, इन सब का जो है उचित तरह से जानकारी और विस्तृत जानकारी अपनी मातृभाषा में सबसे अच्छी तरह से बच्चों को बताई जा सकती है और समझी जा सकती है।
जी।
इस तरह से हमने पाया कि हमें अपनी मातृभाषा में या ऐसी भाषा में जिसमें समझने की ज़्यादा क्षमता जो है हर व्यक्ति को हो, वह ज़्यादा ही उचित पाई गई और मैं उसका लाभान्वित रहा।
जी जी।
तो मुझे नहीं लगता कि विज्ञान की समझ लाने के लिए कोई दूसरी भाषा लाने की ज़रूरत है, मातृभाषा सबसे अच्छी भाषा है। लेकिन
ये बात आपने बहुत अच्छी कही सर कि मातृभाषा में हम जितना अच्छा सोच सकते हैं, जितना अच्छा हम आ, समझ सकते हैं या यूँ कहें कि हम जो सपने देखते हैं सर, वो भी हम अपनी मातृभाषा में ही देखते हैं। तो ये आपने बहुत अच्छी बात बताई सर कि विज्ञान में अगर हम अपनी मातृभाषा में विज्ञान या कोई भी विषय अगर हम समझना चाहें तो उसे हम आसानी से समझ सकते हैं। तो अगला प्रश्न मैं मैडम से करूंगी।
मैं मैं एक बात इस पे और जोड़ना चाहूँगा कि एक मान्यता है कि विज्ञान में यह ज़्यादा आवश्यक नहीं है कि हमारी सोच या हमने पहले उस किसी वैज्ञानिक तथ्य के बारे में सोचा।
जी जी। जी बताइए सर। जी। जी।
यह सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि किसने उस वैज्ञानिक तथ्य को लोगों तक पहुंचाया और उनको जो है आ, समझाने की कोशिश किया, एक्सेप्टेबिलिटी लाई।
जी।
और वह दूसरा जो है वही व्यक्ति विज्ञान में आगे बढ़ता है। इसलिए भाषा भी विज्ञान के प्रचार प्रसार और वैज्ञानिक दृष्टिकोण को स्थापित करने में बहुत बड़ी भूमिका अदा करती है।
निभाता है। जी।
और मुझे लगता है कि आ, मैं आ, आपको बताना भी चाहूँगा कि ये बहुत ज़रूरी है कि एक तरफ तो हम अपनी मातृभाषा में वैज्ञानिक दृष्टिकोणों को समझें, अपनी वैज्ञानिक क्षमताओं को बढ़ाएं, लेकिन साथ ही साथ हमें और भाषाओं का ज्ञान बहुत ही ज़रूरी है, पर्टिकुलरली जो है जो इंग्लिश की, जिससे हम अपनी बातों को उन लोगों के पीयर्स को पहुंचा सकें जो हमारे वैज्ञानिक दृष्टिकोण को रिव्यू कर सकें और बता सकें कि कितना अच्छा वैज्ञानिक कार्य हमने किया है।
जी। जी। जी जी बिल्कुल आपने ये बात सही कही सर कि हमें एक भाषा तक ही सीमित नहीं रहना है। अगर हमें संपूर्ण विश्व से अपना संबंध बनाए रखना है, अपना हमें सूत्र एक जोड़े रखना है, तो उसके लिए हमें अनेक भाषाओं को अपनाना चाहिए। और भाषा तो सर सभी बहुत प्यारी होती हैं और मन की मन को छूने के लिए जो है, मन के भावों को व्यक्त करने के लिए भाषा ही हमारे पास हमारा सहारा होती है। तो अब मैं रुख करूंगी मैडम की तरफ, क्योंकि आज जो ये दोनों गेस्ट हैं हमारे साथ। दर्शकों, मैं एक विशेष बात बताना चाहूँगी कि सर ने अपनी शिक्षा दीक्षा हिंदी में की और ये अब आज एक वैज्ञानिक क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं और मैडम ने अपनी मातृभाषा तेलुगु और मराठी होते हुए उन्होंने तेलुगु माध्यम से शिक्षा ग्रहण की और वो आज विज्ञान की शिक्षा ग्रहण की और आज वो हिंदी पढ़ा रही हैं। तो मैडम आप ये बताइए कि आप कैसे इस क्षेत्र में आई? आप बीएससी आप कर रही थी तो क्या हुआ था आपके साथ?
हाँ।
कौन सी प्रेरणा ने आपको प्रेरित किया जिससे आपने हिंदी की ओर रुख किया?
हाँ, मेरी भाषा मातृभाषा तो मराठी है, लेकिन मेरी जो पढ़ाई है वह सब तेलुगु माध्यम से हुई है और बाद में मैं बीएससी भी करी हूँ।
जी।
उसके बाद में बीएससी में जब मेरे जो लेक्चरर थे हिंदी के, उनसे मुझे बहुत प्रेरणा मिली कि मैं हिंदी सीखूँ। इस तरह से मुझे हिंदी में बहुत रुचि रुचि हुई और बाद में जब मैं मेरी बीएससी की डिग्री ख़त्म हुई, जब मैं मेडिकल कोर्स में जॉइन होना चाहती थी, लेकिन तब वो हो ना पाया, तो इसीलिए मैं बाद में एमए हिंदी की और बाद में बीएड किया और आज मैं हिंदी अध्यापिका के रूप से चौबीस साल से मैं छात्रों को पढ़ा रही हूँ और उनको हिंदी भाषा सीखने का प्रोत्साहन भी बहुत दे रही हूँ। ऐसे मुझे बचपन से ही हिंदी विषय में या भाषा में बहुत रुचि थी। मैं बचपन में जैसे कहानियाँ, कविताएँ, कबीर के दोहे, ये सभी बहुत पढ़ती थी और वो सब कबीर के दोहे, रहीम के दोहे पढ़ने से मुझे बहुत उनकी गहरी अर्थ जा उनका गहरा अर्थ जानने पर मुझे बहुत अच्छा लगता था और आश्चर्य होता था। तो इसी यही प्रेरणा है कि मैं आज हिंदी की अध्यापिका बनी हूँ।
बहुत अच्छा लगा मैम आपसे जान के कि आज आप हिंदी के हिंदी को आपने अपना कार्य क्षेत्र बनाया और इसमें आप न केवल पढ़ा रही हैं बल्कि बच्चों को हिंदी के प्रति जागरूक कर रही हैं, रुचि उनमें पैदा कर रही हैं, तो ये आप बहुत अच्छा काम कर रही हैं। वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं एक छोटे से विराम के बाद। सर, आज हम भारत जो है वो विश्व के विश्व पटल पर आप कहाँ देखते हैं भारत को? आज हमने बहुत सारी तरक्की कर ली है, वैज्ञानिक क्षेत्र में अगर हम देखें तो हम बहुत आगे बढ़ गए हैं, लेकिन फिर भी मेरा ये मानना है कि हम कहीं ना कहीं विश्व पटल पर अगर हम देखते हैं तो हम कहीं ना कहीं थोड़े पीछे हैं। तो क्या इसमें जैसे कि आप अगर देखें चीन है, जापान है, रूस है, इन्होंने अपनी भाषा में सारा कार्य किया, इन्होंने अपनी भाषा में सारे अन्वेषण और रिसर्च किए हैं, तो इनके मुकाबले आज भी हम पीछे हैं। तो क्या उसमें भाषा का कहीं आपको लगता है कि भाषा के कारण हम पीछे हैं या भाषा की क्या भूमिका हो सकती है उसमें?
मैं आपके प्रश्न को एक बड़े परिप्रेक्ष्य में रखना चाहूँगा।
जी।
और वो परिप्रेक्ष्य ये है कि हमारी जो आधुनिक वैज्ञानिक जो प्रगति है, वैज्ञानिक या तकनीकी जो भी आप कहें साथ में, उसका कार्यकाल उन सारे देशों से काफ़ी कम है।
जी। जी। जी।
और मैं आपको इस बात को भी बताना चाहूँगा कि आप कुछ सौ साल पहले जब देखेंगे तो भारत का जो विश्व का जीडीपी जिसको मानते हैं, उसमें भारत का योगदान काफ़ी बड़ा हुआ करता था।
जी। जी।
लेकिन उसके बाद भारत गुलामी के दौर से गुजरा और आप ये देखेंगे कि हम अभी सत्तर या पचहत्तर साल ही हुए जब हम बहुत सारी समस्याओं के साथ जूझते हुए आज इतने आगे बढ़ चुके हैं कि हमारा अपना उपग्रह होता है।
जी। जी।
आज की जो बात हम करें जिससे पूरा विश्व जो महामारी से गुजर रहा है, जैसे आप कोविड के बारे में जानते हैं, भारत कुछ देशों में जो है अपनी स्थान बनाए हुए है, जो कि विश्व में आगे जो है वैज्ञानिक जो है अपनी
जी। जी, जी। क्षमताओं का प्रदर्शन प्रदर्शन कर रहा है।
क्षमताओं का प्रदर्शन कर रहे हैं और साथ ही साथ वो यह दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि भारत किसी भी देश से या किसी भी वैज्ञानिक संस्थाओं से पीछे नहीं है।
जी। जी। नहीं है। जी।
तो मेरा ये कहना है, दो चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा आपके माध्यम से अपने सारे दर्शकों को और जो लोग आज के कार्यक्रम से जुड़े हुए हैं कि हम एक तरह से जो है इतनी बड़ी जनसंख्या को सत्तर सालों में इस तरह का बनाए कि आज हमें भूखमरी की कोई समस्या नहीं दिखती है।
जी।
आज हम अपने उपग्रह को जो है अंतरिक्ष में भेज पाते हैं।
जी।
आज हम ऐसी तकनीकी जो है विकास कर पाते हैं जिसमें क्वांटम कंप्यूटेशन की बात होती है या जिस तरह के IT क्षेत्र में भारत और भारतीय लोग कहीं पीछे दिखते नहीं हैं।
जी। नहीं है।
तो मेरा ये मानना है कि वैसे जो रिलेटिव रूप से आप देखें तो हम पीछे लगते हैं, लेकिन 75 सालों में जो हमारे विकास की दर है वह और सारे देशों के विकास के दर से कहीं कम नहीं है।
जी।
आप शायद कल का यदि आप न्यूज़पेपर पढ़ें, कल का यदि अखबार पढ़ें या आज के न्यूज़ हेडलाइंस को देखें तो भारत पिछले साल से इनोवेशन इंडेक्स में चार जो है स्थान ऊपर बढ़ गया और यह इस साल नहीं हुआ है, बहुत सालों से हर साल प्रतिवर्ष अपने स्थान को ऊपर की तरफ बढ़ाता जा रहा है। वह वैज्ञानिक जो है आ, अपना जो है स्थान, चाहे वो पब्लिकेशन में हो या कोई ऐसी वैज्ञानिक खोज हो, हम अपना प्रचार प्रसार और अपनी बातों को आगे बढ़ाने में सक्षमता दिखाते जा रहे हैं। तो आप जैसा आपने ये सवाल किया कि और सब देशों से, जैसे वो रूस हो, चाइना हो या जापान हो, आप पचहत्तर साल जब देखेंगे तो हम किससे, किस समय कहाँ पर थे और आज कहाँ पर हैं, तो हम पीछे नहीं हैं, हम आगे ही बढ़ रहे हैं।
जी। हाँ, हाँ, आज कहाँ पर हैं? <laughs> जी, जी। और हम भाषा को साथ लेकर चलेंगे तो और मैं ये मानती हूँ कि हम और आगे और उन्नति कर सकते हैं, क्योंकि जितने ये जो आधुनिक प्रौद्योगिकी की अगर हम बात करते हैं तो कहीं न कहीं ये सब हमारे वेदों और पुराणों से ही निकल कर आ रही हैं। और हमारी जो हमारी खुद की जो भाषा थी संस्कृत, जो कि माना जाता है कि देव भाषा भी थी और वो जननी है हिंदी की और कई भाषाओं की, तो उस भाषा को लेकर भी उसमें काफ़ी सारा रिसर्च हो रहा है। बल्कि अ, मैं आपको बताऊंगी सर कि यूनिवर्सिटीज़ में बाहर में अब संस्कृत बिल्कुल लोग पढ़ रहे हैं और जानना चाहते हैं कि हमारे वेदों में क्या कुछ लिखा हुआ है। और सारी जो नई तकनीकी और जो आज हम रूस और अमेरिका और बाकी जगह से हम आयात करते हैं, हम उनको आज वो खुद दे सकते हैं अगर हमें अपनी भाषा का ज्ञान हो। तो आ, सर आपने बहुत अच्छा ये कहा कि आज हम अगर 75 वर्षों को देखें एक नज़र से तो हम पीछे नहीं हैं, हम निरंतर प्रगति के पथ पर अग्रसर हैं। मैडम, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि भारत जैसे देश में आप हिंदी पढ़ाती हैं तो आपके पास तो विभिन्न भाषी भाषा के छात्र आते होंगे, तो भारत जैसे देश में एक भाषा का होना, राजभाषा कहिए या राष्ट्रभाषा कहिए, वो कितनी कितना उसकी आवश्यकता है, कितनी उसकी ज़रूरत है हमारे देश को, क्या मानना है आपका?
भाषा का मतलब है कि अपने विचारों का आदान प्रदान करना, अपने विचारों को एक दूसरे से बांटना।
जी।
तो इस तरीके से भारत में कई राज्य है, कई राज्य के अलग अलग भाषाएं हैं, तो उन सभी भाषाओं को एक भाषा की ज़रूरत थी कि सभी भारत को एकत्रित करने के लिए हमें हिंदी भाषा की बहुत, हिंदी भाषा बहुत सभी लोग बहुत जानते हैं, तो इसीलिए हिंदी को हमारी राष्ट्रभाषा के रूप में लागू किया गया है। तो महात्मा गांधी जी ने 1917 में गुजरात में एक शैक्षिक समारोह में ये बात बताया था कि हिन दे, देश का सभी लोगों को एकत्रित करने के लिए एक राष्ट्रभाषा की आवश्यकता है। तो उसके कुछ लक्षण भी उन्होंने बताया था। तो उसमें पहला लक्षण ये था कि भा, भाषा ऐसी चाहिए कि जो सरल हो और आसान हो। सब और दूसरी दूसरी बात यह है कि और ये भारत के बहुत सारे लोग इसको जानते हो। तो ऐसे में हिंदी के ही ऐसे लक्षण दिखाई दिए कि हिंदी को ही एक राष्ट्रभाषा के रूप में लगाया जाए, क्योंकि ये भाषा बहुत आसान है, जिसमें देवनागरी लिपि होती है, जिसमें जो लिखा जाता है वही पढ़ा जाता है। ये हमें बहुत आसानी से पढ़ी जाती है और समझी जाती है। तो इसीलिए हमें ये लगता है कि भारत को एकत्रित बनाने के लिए हिंदी को ही राष्ट्रभाषा के रूप में मानना चाहिए। और 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास में हम हिंदी रख, हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में हम लागू किए थे। और छब्बीस जनवरी 1950 में जब संविधान बना तो उसमें हम राजभाषा के रूप में हिंदी को अपनाया है।
जी मैम, आपने ये बहुत अच्छी बात बताई कि हिंदी जो भाषा है वो बहुत ही साइंटिफिक है और जैसे वो बोली जाती है वैसे ही वो लिखी जाती है, वैसे ही पढ़ी जाती है। तो ये इस भाषा की सबसे अच्छी और सबसे अहम इसकी विशेषता है जो आपने बताया मैम। तो मैं सर से अगला प्रश्न चाहूँगी कि सर आप भूभौतिकीय क्षेत्र में आप कार्यरत हैं, तो आज अगर हम विश्व के पटल पर देखें तो भारत का उस क्षेत्र में हम कहाँ पहुँच पाए हैं?
मैं दो चीज़ें इस प्रश्न के बारे में कहना चाहूँगा।
जी।
एक तो जो हमारा संस्थान है, तो यह सी एस I R जो काउंसिल ऑफ साइंटिफिक और इंडस्ट्रियल रिसर्च अंग्रेजी में बोलते हैं, आ, उसका जो है एक संस्थान है जो सैंतीस संस्थानों में से एक है
जी। जी। जी।
और भूभौतिकी के बारे में काम करता है।
जी।
तो मैं ये बताना पहले चाह रहा था कि जो हमारा विकास या जो इंटरनेशनल रूप से हम कहाँ खड़े हैं, और एक नेचर इंडेक्स होता है जो कि अभी कुछ दिन पहले आया, जो कि वैश्विक रूप से जिसकी एक्सेप्टेबिलिटी है, उसमें सी एस I R यहाँ भारत में पहले नंबर पर है।
जी। अच्छा।
आप यदि ऐसी जो है वैज्ञानिक क्षमताओं और वैज्ञानिक विकास के बारे में बात करें जो भूभौतिकी से जुड़ी हुई हैं, आज के समाज में हम देखें तो कुछ जो बड़े-बड़े प्रश्न हैं जिनकी समाधान की और जो पर्टिकुलर रूप से जो आज का समय है जहाँ पे हम आत्मनिर्भर भारत की बात करते हैं, उसमें भूभौतिकी का बहुत बड़ा या भूविज्ञान का बहुत बड़ा योगदान है और होगा।
जी। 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 योगदान है। ओके।
उसका कारण यह है कि जो एनर्जी स्रोतों की यदि हम बात करते हैं, जो ऊर्जा स्रोतों की बात करते हैं, यदि हम देखें तो 2050 तक जो फॉसिल फ्यूल, जैसे आप कोयला कहते हैं, हाइड्रोकार्बन कहते हैं, पेट्रोल, डीजल और ये सब जो है अन्वेषण से जो भूभौतिकी या भौमिकी जो है उसके अन्वेषण से ही आता है।
जी। हाँ। जी, पेट्रोल, डीज़ल, जी, जी, जी।
तो अभी भी जो हमारा जो उस पर डिपेंडेंसी है वो ख़त्म नहीं हुआ। तो एक तरह से इसमें हमारा योगदान बढ़ता जा रहा है दिन प्रतिदिन। और हम जो आज की तकनीकी अपनाए हुए हैं और जो तकनीकी विकसित कर रहे हैं, वो तकनीकी किसी भी देश के तकनीकी से कम नहीं है, हम उसके बराबर हैं।
जी। अच्छा। ओके। सर तो अ अ अ, हाँ।
दूसरी कुछ दो दो चीज़ें और मैं आपको बताना चाहूँगा।
जी।
दूसरी बड़ी समस्या जो पूरा विश्व जूझ रहा है वह है पानी की, और हमारा भारत भी उस तरह की समस्याओं से भी जूझ रहा है।
हुँ। बिल्कुल।
और इसमें भी भूभौतिकीय जो है तकनीकी और उसके उपयोग का जो है बहुत बड़ा योगदान है और आने वाला है। उसमें हम लोग, हमारा संस्थान इस देश में तो आगे है ही है, दूसरे देशों के बहुत सारे संस्थानों में भी अपना स्थान बना चुका है।
हुँ। अच्छा, तो सर आपको हम बहुत-बहुत बधाई देते हैं यहाँ पर क्योंकि आप <laughs> इतना अच्छा कार्य कर रहे हैं और जिस वजह से आज हमारा अ, जो ये संस्थान है वो अपने देश में तो कार्य कर ही रहा है, विश्व के पटल पर भी कई देशों क का सहयोग कर रहा है।
तीसरे और और तीस, तीसरी चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा वो है आ, जो कि हम जियोलॉजिकल हजार्ड बोलते हैं, जिसमें आप नाम सुने होंगे भूकंप, सुनामी और उसमें लैंडस्लाइड जो भूस्खलन होता है, ये सब आते हैं।
जी, जी, जी। होता है, जी।
और मुझे इस बात का बहुत गर्व है और अभी कुछ दिन पहले ही हमारे माननीय मंत्री महोदय ने ट्वीट भी किया था कि भारत का जो सुनामी अलार्मिंग सिस्टम है वह विश्व का प्रथम स्थान पर है।
हुँ। हुँ। वाह!
और इसमें मैं ये मुझे बहुत प्रसन्नता है बताने की कि हमारे संस्थान का भी काफ़ी योगदान रहा है उसको लाने में।
जी। अच्छा।
तो मैं ये सब तीन बातें जो बताया कि जो हमारे आत्म जो निर्भरता लाने में देश की जो बहुत भूमिका निभाने वाली दो तीन जो बड़ी समस्याएँ या जो इशूज हैं, उसमें हम एक बहुत बड़ा योगदान कर रहे हैं और उन तकनीकियों द्वारा जो ग्लोबली कंटेम्प्रोरी है उनके बराबर है। यह बात अभी हम आपके सामने एक्सेप्ट करेंगे कि हमें और लोगों से आगे बढ़ने में कुछ समय लगेगा, लेकिन हम बहुत लोगों से पीछे नहीं हैं, यह कहने में मुझे बहुत प्रसन्नता है।
हाँ। चलिए सर, आप बहुत अच्छा कार्य कर रहा कर रहे हैं और आपका संस्थान भी इस ओर अग्रसर है कि हमें विश्व के पटल पर एक अग्रणी संस्थान के रूप में देखा जा रहा है। सर आप एक निदेशक के रूप पर कार्य कर रहे हैं, तो आपके संस्थान में, चूँकि सरकारी संस्थान है, तो उसमें हिंदी भाषा की कितनी भूमिका है या क्या-क्या कार्य आप कर रहे हैं हिंदी भाषा को बढ़ावा देने के लिए, जो हमारी राजभाषा जिसे हम कहते हैं, जो कामकाज में इस्तेमाल की जानी चाहिए, तो कुछ उसमें कार्य हो रहा है सर?
आ, मैं दो तीन चीज़ें पुनः आपको बताने की कोशिश करूंगा इस आ, सवाल के ऊपर भी।
जी।
यह जो है, यह विश्व के रूप में भी आप जब देखें तो आज का वैज्ञानिक जो वह किसी भी देश में काम कर रहा हो, उन सबके लिए यह ज़रूरी हो गया है। और वो वैज्ञानिक जो ऐसे संस्थाओं में कार्य कर रहा हो जो पब्लिक फंडेड जिसको हम बोलते हैं, तो उसमें काम करने वाले लोगों की यह बहुत बाध्यता होती जा रही है कि वो पब्लिक को बताएं कि उनका अनुसंधान, उनका वैज्ञानिक जो है योगदान कैसे समाज को, कैसे देश को और कैसे विश्व में अपनी योगदान को जो है आ, अच्छे से आ, लोगों को पहुंचा पा रहा है, और उसमें भाषा का बहुत बड़ा योगदान है।
जी। जी।
इन सब को ध्यान में रखते हुए आप जानते होंगे कि आ, आ, कहा जाता है कि आप लोग अपना वेबसाइट पोर्टल अच्छी तरह से बनाएं। और कल ही हमारे महानिदेशक महोदय ने आ, श्री शेखर मांडे जी ने कहा कि हमारे जो संस्थान हैं वह केवल उनके वेबसाइट केवल अंग्रेजी या राजभाषा हिंदी में न हो करके ही वह जो है रीजनल भाषाओं में भी हों, जिससे कि हमारी जो वैज्ञानिक उपलब्धियां हैं लोगों तक पहुंचा सके और साथ ही साथ हम जो हमारे जो नए बच्चे हैं जो विज्ञान के तरफ अपना झुकाव रखते हैं उनको उत्साहित कर सके कि विज्ञान में आप आइए और देश के विकास में और अपने विकास में जो है योगदान दीजिए।
अच्छा। जी। जी। योगदान दीजिए। जी, जी। सर, तो ये बहुत अच्छी बात है कि भाषा आप मतलब वेबसाइट वगैरह जो आप बता रहे हैं वो अंग्रेज़ी और हिंदी में ही नहीं बल्कि अपनी मातृ जो क्षेत्रीय भाषा है उसमें भी बने और इससे बहुत लाभ पहुंचेगा। मुझे लगता है कि जितने स्टूडेंट्स वगैरह हैं जिनमें काफ़ी जिज्ञासा होती है जानने की कि आखिर ये ऑर्गेनाइजेशन करता क्या है, ये संस्थान में क्या काम होता है, अगर वो जानना चाहते हैं, भले उन्हें अंग्रेज़ी ना आती हो, हिंदी भी ना आती हो, तो भी वो जान सकते हैं और अपनी रुचि उस ओर दिखा सकते हैं। वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं एक छोटे से विराम के बाद। मैडम, मैं आपकी ओर फिर एक बार रुख करती हूँ और आपसे मैं ये जानना चाहूँगी कि आप चूँकि स्कूल में पढ़ाती हैं, तो स्कूल में बच्चों को आप किस तरह से प्रेरित करती हैं कि वो हिंदी भाषा की ओर उनका झुकाव हो, रुझान हो? मुझे लगता है कि वहाँ पे जो बच्चे आते हैं वो सब क्षेत्रीय भाषा या अंग्रेज़ी में पढ़कर आते हैं, तो आप किस तरह से आप उनको प्रेरित करती हैं कि उनकी रुचि जो है वो आपके विषय में भी हो, और क्या कठिनाइयाँ आती हैं इसमें?
हाँ, तो हिंदी भाषा सीखने की या कोई भी भाषा सीखने की रुचि बच्चों में बहुत होती है, क्योंकि ये भाषा का एक ही कक्षा ऐसे कक्षा ऐसी होती है कि जहाँ पर उनको कहानियाँ, कविताएँ और आदि कई विषयों से उनको बहुत उत्साह मिलता है कक्षा में, और भाषा के अध्यापिका से भी उनको बहुत लगाव रहता है।
जी। जी, जी।
या और ये सभी सांस्कृतिक कार्य करने में, वार्षिक दिवस पर जैसे सांस्कृतिक कार्य करने में या HINDI DIWAS पर जैसे हम साहित्य का कार्य भी करते हैं, जैसे निबंध लेखन और वक्तृत्व के प्रतियोगिताएँ ये भी हम लेते हैं, तो उन सब में उनको बहुत रुचि होती है और उन सबको वो बहुत समय भी देना चाहते हैं।
जी। जी।
लेकिन हमारा दुर्भाग्य ये है कि दूसरे विषय के अध्यापक या उनके माता-पिता जो है वो भाषा के क्षेत्र में उनको ज़्यादा समय दे देना नहीं चाहते, भाषा पढ़ने नहीं देते।
अच्छा।
वो सोचते हैं कि गणित और साइंस या दूसरे विषय ही बहुत इम्पोर्टेंट है अपने जीवन में, तो वो भाषा के लिए उतना समय दे नहीं सकते।
जी, जी। जी, जी।
उनकी रुचि होते हुए भी वो अपनी रुचि को व्यक्त नहीं कर सकते या उनको दबा देते हैं एक तरीके से भाषा सीखने में।
जी, जी।
तो और जो कठिनाइयाँ आप कहे हैं तो उसमें तो दो तरह की कठिनाइयाँ होती है। एक तो छात्र को जो लिखना नहीं आता, जो लैंग्वेज भाषा जानता है पर उसको लिखना ही लिखने में बहुत सारी कठिनाइयाँ होती है।
जी।
जैसे उसको ई की मात्रा, छोटी ई की मात्रा कहाँ लगाना है, बड़ी ई की मात्रा कहाँ लगाना है, ये पता नहीं होता।
जी।
और बहुत सारे ऐसे ही त्रुटियाँ करते रहते हैं और यहाँ पे की और की का अंतर भी उनको समझ में नहीं आता।
म जी, जी, जी।
कितने भी बार पढ़ाने पर भी फिर वही त्रुटि वो करते हैं कि जहाँ पर यूज़ करना है, की जहाँ पर यूज़ करना है।
जी। ठीक जी।
ऐसे बहुत सारे कठिनाइयाँ हमको आते हैं और उनको हम लोग ये कहते हैं कि जितना ज़्यादा वो मौखिक अभ्यास करे, ज़्यादा मौखिक अभ्यास करने से उनको पता चलता है कि कहाँ पर कौन-सी मात्रा लगाना चाहिए और किस तरह से हम शब्दों का मेल करना चाहिए।
हुँ।
तो इसीलिए हम उनको मौखिक अभ्यास दान ज़्यादा देने की कोशिश हम लोग करते हैं। और दूसरी एक प्रकार की कठिनाई ये होती
तो मैम मौखिक अभ्यास अ, अभ्यास जो आप देती हैं मौखिक अभ्यास के लिए आप कुछ मतलब उसके लिए अ
हाँ। हाँ, उनके लिए हम लाइब्रेरी से कहानी के पुस्तक भी देते हैं उनको।
अच्छा।
अ, उनको एक पीरियड रहता है लाइब्रेरी का और प्रोजेक्ट हाँ, हाँ, नाटक भी कराते हैं, जो लेसन्स में नाटक होते हैं, पाठ्यांश में नाटक होते हैं, तो उनको हम कक्षा में नाटक के रूप में प्रस्तुत भी करते हैं।
कुछ नाटक वगैरह इस तरह का कुछ आप लोग हाँ। अच्छा।
हाँ, और जब उनको प्रोजेक्ट में या एक कहानी लेखन वो भी रहता है, तो लाइब्रेरी से कहानियाँ लेके उसका शीर्षक वो सब उनको लिखना पड़ता है।
हाँ। अच्छा, अच्छा, अच्छा।
हाँ, तो और एक ये प्रॉ ये कठिनाई होती है कि अ, जो भाषा जानते हैं, पर वो लो लिखने नहीं आता उनको।
हाँ।
तो ऐसे अब जो आज आस-पास के लोग हैं, उनसे वो भाषा सीख लेते हैं सीख लेते हैं लेकिन उनको लिखने में प परेशान हाँ, बोलचाल की भाषा जैसे हम अ, एक एग्ज़ाम्पल अभी ही अ, दीपावली का निबंध लिखने के अगर लिए लिए हम कहेंगे, तो वो लिखेंगे, वो तेलुगु में लिखेंगे, हिंदी में लिखेंगे, लेकिन तेलुगु में लिखेंगे।
हाँ। हुँ। सीख लेते हैं। बोलचाल की भाषा तो आ जाती है लेकिन हाँ, लिखने हाँ। हाँ।
जैसे दीपावली के पट दीपावली की पटाकुलु कालुस्तामु, मतलब वो ते वो हिंदी में लिखेंगे, हिंदी स्क्रिप्ट रहेगा, लेकिन भाषा उनकी वो रहेगी।
अच्छा वो हिंदी हाँ, अच्छा। हाँ, हाँ। भाषा तेलुगु में
तो ऐसे हमको देखने को बहुत सारे पेपर्स जब हम करेक्शन के लिए जाते हैं, तो हमको ऐसे प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ता है। तो ऐसे लोगों के लिए हम सिर्फ़ उनको बोलते हैं कि हिंदी में ही आप बात करिए।
अच्छा। अच्छा।
हिंदी अ, हिंदी फ्रेंड्स के साथ या किसी के साथ भी आप हिंदी में बात कीजिए या नहीं तो हिंदी प्रोग्राम्स देखिए, हिंदी को बातचीत करने से उनका हिंदी डेवलप होगा।
जी। और मुझे लगता है मैम कि अ, बॉलीवुड का बहुत बड़ा योगदान रहा है हिंदी भाषा को आगे बढ़ाने में और हर राज्य में ले जाने में, बल्कि विदेशों में भी हिंदी फ़िल्में देखी जाती हैं और पसंद की जाती हैं।
हाँ। वो तो हाँ। हाँ।
तो भाषा का विस्तार जो है अ, फ़िल्मों के माध्यम से भी बहुत ज़्यादा हुआ है।
बहुत, बहुत ज़्यादा।
जी। सर अ, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि आप ने जब अपनी पढ़ाई पूरी की और जब इंटरव्यू वगैरह के लिए जाते थे आप, तो अ, हिंदी भाषा में आप अ, इंटरव्यू वगैरह देते थे या अंग्रेज़ी में ही अ, आपको देना पड़ता था? या उस वजह से आपको कहीं ये लगा कि अ, अगर काश मैं पूरी शिक्षा अंग्रेज़ी में होती तो कहीं बढ़िया अ, और उच्च पद पर मैं जा सकता?
जो विश्व में जो पुरस्कार सबसे ज़्यादा मान्यता रखती है वह है नोबेल प्राइज़।
जी। जी।
और उसमें जो जो भाषा के लिए जिसको पुरस्कार मिलता है, सो उसमें 30 से 40 प्रतिशत ही लोग हैं जो इंग्लिश भाषा के हैं।
जी।
आप पूरे नोबेल प्राइज़ के उसमें इतिहास में देखें तो इसका क्या मतलब है कि जो व्यक्ति का जो दृष्टिकोण प्रदर्शित करने की क्षमता है, वह ज़रूरी नहीं है कि वह उन भाषाओं में करे जिन भाषाओं में ज़्यादा लोग पढ़ते हों, और लेकिन फिर भी उसको रिकॉग्नाइज किया जाता है।
हम्म, हम्म। जी। हाँ।
नोबेल प्राइज़ जैसी चीज़।
नोबेल प्राइज़, जी, जी।
दूसरी चीज़ जो पहले भी आपने बताया, जैसे रसिया, जापान, चीन या बहुत जगहों के जो वैज्ञानिक हैं, इनको भी नोबेल प्राइज़ मिला। वो अपनी मातृभाषा में पढ़े, अपनी मातृभाषा में उन्होंने काम किया, लेकिन साथ ही साथ वो अपनी बातों को अंग्रेजी में बताने में सक्षम रहे।
अच्छा। अच्छा।
तो यह बात ज़रूर है कि ये बहुत तरह से कि अपनी बात को हम कैसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकें, उसमें अंग्रेजी माध्यम का होना महत्व रखता है। लेकिन वैज्ञानिक विकास के लिए शायद भाषा का उतना उतनी आवश्यकता नहीं होती है।
जी।
आपका जो प्रश्न है कि क्या हम मुझे इस तरह की कठिनाइयों का सामना करना पड़ा,
जी। जी, मैं इसलिए जानना चाहती हूँ सर, ये प्रैक्टिकल मतलब आपके साथ अगर कुछ रहा हो, क्योंकि जो आजकल के युवा यंग जनरेशन है या हम युवाओं की अगर बात करें तो उनमें उनके मन में कहीं इस बात को लेकर एक छोटा-सा वो डर रहता है कि अरे हम हिंदी में हम पढ़ाई हमारी पढ़ाई हुई है तो कहीं हमें इस वजह से कम ना आंका जाए।
तो तो आ, उस उस सवाल के जवाब में मैं ये बताना चाहूँगा कि आ, जैसा मैंने बताया कि आ, जब हमारी स्नातक की पढ़ाई शुरू हुई तो उस समय से ही माध्यम अंग्रेजी रहा और आ, एक तरह से कंपलसरी इंग्लिश सब्जेक्ट हुआ करता था।
जी। हम्म। जी, जी।
तो हमें कुछ आ, अच्छी इंग्लिश जानने की संभावना बढ़ी, जिससे कि जो हम जानते हैं उसको आ, हम नहीं कह सकते हैं कि बहुत अच्छी इंग्लिश में, लेकिन टूटी फूटी इंग्लिश में भी अपनी बातों को बताने में सक्षमता रखते थे।
कह जी, जी।
आई बात कि क्या आज के ज़माने में यह हमारे देश में यह आवश्यक है, और मैं आपको ये बताऊंगा कि कोई भी, चाहे वो वैज्ञानिक हो, प्रशासनिक हो या कोई भी जो है इंटरव्यू होता है, उसमें हम हिंदी या अंग्रेजी किसी भी भाषा में अपनी बातों को बता सकते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। जी।
तो शायद अब आज के ज़माने में भाषा उतनी महत्वपूर्ण नहीं होगी जॉब मिलने के लिए, लेकिन अपनी बात को ज़्यादा लोगों तक पहुँचाने के लिए यह ज़रूरी है कि वह भाषा हम जानें जो ज़्यादा लोगों के द्वारा बोली जाती है और समझी जाती है।
हाँ। ओ जी। हुँ। जी।
तो उसमें शायद यह ज़रूरी है कि हमें अपनी मातृभाषा, अपनी राजभाषा के साथ ही साथ जो है वह भाषा जो आज के युग में हम कहेंगे अंग्रेजी है, का भी जानना उतना ही आवश्यक है। और आप शायद देखी होंगी कि नई शिक्षा नीति इसका बहुत पहल कर चुकी है, इसको ध्यान में रखते हुए।
जी, जी, रखते हुए। जी, जी, आपने बहुत ही अ, सधे शब्दों में बताया सर और मैं उम्मीद कर रही हूँ कि इस माध्यम से जितने हमारे देश के युवा हैं उन तक ये बात पहुँच जाएगी कि भाषा को लेकर अपने आप को कहीं पर भी सीमित ना रखिए। भाषा हमें सीखते रहना चाहिए, चाहे वो हमारी अपनी मातृभाषा हो, जो हमारे राज्य में क्षेत्रीय भाषा होती है उसे भी हमें सीखना चाहिए। साथ ही साथ जो हमारी राजभाषा है उस पर भी हमको ध्यान देना चाहिए, उसको भी हमें सीखना चाहिए और अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में जो आज अंग्रेज़ी है हमारे सामने, उसको भी सीखना चाहिए। तो आपने ये बहुत अच्छा एक मंत्र दिया इस मंच के माध्यम से कि आज की हमारी युवा पीढ़ी जो है वो अपनी भाषा के साथ-साथ अपनी बात को अंतर्राष्ट्रीय पटल पर रखने के लिए उस भाषा को भी सीखना ज़रूरी है। मैडम, अब कार्यक्रम के अंत में मैं आपसे चाहूँगी कि आज की हमारी जो युवा पीढ़ी है और जो बच्चे हैं उनको आप क्या संदेश देना चाहेंगी?
मैं यही संदेश देना चाहती हूँ कि हिंदी कंपलसरी आप सीखिए। आप किसी भी राज्य में, भारत देश के किसी भी राज्य में या विदेश में भी कभी आप जाएँगे तो वहाँ के लोग भी आज हिंदी सीखने के लिए बहुत उत्सुक है। और किसी भी राज्य में आप जाएँगे वहाँ पे आपको बोलचाल की भाषा अगर नहीं आती हो, वहाँ की जो भाषा नहीं आती हो, तब आप हिंदी में वहाँ पे अपने विचार प्रकट कर सकते हैं या किसी से भी आपको बात करना है तो हिंदी बहुत आवश्यक है। तो इसीलिए हिंदी सीखना आपको बहुत ज़रूरी है। और आजकल युवक को मैं ये संदेश देना चाहती हूँ कि हिंदी के जो कोर्सेस है वो कीजिए, जैसे हिंदी एम ए हिंदी या ट्रांसलेशन कोर्स या या दूसरे जैसे पंडित ट्रेनिंग, ये सब करने से आजकल जो हिंदी सीखे हैं वो कोई वो अपने आजीविका के लिए भी हिंदी का प्रयोग कर सकते हैं। हिंदी सीखने से उनकी जीवन उनका जीवन जो है वो सफल हो सकता है और उनके हिंदी को सीखिए और हिंदी के प्रचार को बढ़ाइए।
जी मैम, आपने बहुत अच्छा संदेश दिया कि हिंदी को सीख कर आप अपनी आजीविका के लिए भी उसे प्रयोग कर सकते हैं और उसमें भी अपना कार्यक्षेत्र बना सकते हैं, जो कि बिल्कुल सही है।
हाँ।
आज हमारे पास कई सारी नौकरियाँ हैं जो हिंदी के लिए नियुक्त की गई हैं, कई पद हैं जो हिंदी पर कार्य कर रहे हैं और हिंदी में कार्य कर रहे हैं और दूसरों को प्रोत्साहित भी कर रहे हैं।
और जैसे हिंदी सीखने से उनका साहित्य का भी आनंद वो ले सकते हैं।
जी, जी, जी।
जैसे कहानी प्रेमचंद की कहानियाँ, निराला की कविताएँ, ये सब पढ़ने से उनका आनंद भी बहुत उनको आनंद भी बहुत मिलता है।
जी, जी। जी। जी, जी, बिल्कुल। और वो आनंद और वो सुख जो है वो अपने आप में एक अलग सुख है।
हाँ, अलग से।
जिस तरह से हमारे शरीर को भोजन की आवश्यकता होती है, उसी तरह से हमारे मन को, हमारे मस्तिष्क को साहित्य की ज़रूरत होती है।
साहित्य का ग्रहण करना ज़रूरत होती है।
तो आपने बहुत अच्छा संदेश दिया मैडम और आप इतना समय निकाल कर हमारे बीच आई, आपका हम बहुत-बहुत धन्यवाद देते हैं। सर, चलते-चलते मैं आपसे भी चाहूँगी कि एक संदेश जो आप आज की युवा पीढ़ी को और आज के बच्चों को देना चाहेंगे।
यह बहुत ही बड़ा और मौलिक प्रश्न है और आ, मैं ये कहना चाहूँगा कि निर्धारित मानदंडों का पालन करते हुए कड़ी मेहनत करना हमारी युवा पीढ़ी के लिए बहुत ज़रूरी है। और आप सब लोग जानते हैं कि भारत एक युवा देश है जहाँ पर सबसे ज़्यादा युवा और बच्चे हैं।
जी।
तो हम उनको सक्षम बनाएं और सक्षम बनने में सहयोग दें।
जी।
इसमें जो युवा हैं उनका भी योगदान होगा कि जो कल के युवा बनने वाले हमारे बच्चे हैं उनको सहयोग करें और हम लोगों का भी साथ में यह योगदान होगा कि अपने युवाओं का मार्गदर्शन करते हुए उनको सहयोग दें कि वह उनके पास भाषा की कोई बाधाएं ना आएँ और साथ ही साथ जब वो आगे बढ़ेंगे, देश आगे बढ़ेगा, विश्व आगे बढ़ेगा।
जी।
तो मैं पुनः एक बात कहना चाहूँगा कि निर्धारित मानदंडों का ध्यान रखते हुए कड़ी मेहनत, और उसका कारण एक ही है। अभी कुछ साल पहले स्टैनफोर्ड में एक जो है शोध हुआ कि अमेरिका में जो लोग बहुत आगे बढ़े हुए हैं वो बचपन में कैसे थे, और उसमें पाया गया कि जितने लोग आगे बढ़े वह बचपन में बहुत ही जिम्मेदारी के साथ काम किए और उनके जो अभिभावक थे, जो संरक्षक थे, जो उनके अध्यापक थे, उन लोगों ने इस बात पर बहुत ही जोर दिया कि आप निर्धारित मानदंडों का ध्यान रखें, आप अपनी संस्कृति का ध्यान रखें, आप ज़रूर आगे बढ़ेंगे।
जी। जी। हम्म।
और इस यही मैं दोहराना चाहूँगा और बार-बार कहना चाहूँगा कि हम पूरे देश में आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं और उसमें युवाओं की बहुत बड़ी भूमिका है और उनका जो है बहुत कड़ी मेहनत के साथ काम करना बहुत ही आवश्यक है।
जी। जी। भूमिका है। बहुत ज़रूर ज़रूरी है, बहुत आवश्यक है। सर, आपने समय निकाला और बहुत अच्छा संदेश दिया इस मंच के माध्यम से, तो मैं आपका भी धन्यवाद करती हूँ कि आपने अपने इतने व्यस्त दिन में से हमारे लिए कुछ समय निकाला और आज HINDI DIWAS के अवसर पर इस परिचर्चा में भाग लिया। आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद और पुनः HINDI DIWAS की आप सबको शुभकामनाएँ।
निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटत न हिय के शूल। भारतेंदु जी ने ये पंक्तियाँ बहुत पहले लिखी थी, लेकिन आज ये चरितार्थ हो रही हैं। अगर हमें अपनी भाषा नहीं मालूम है, अपनी भाषा का ज्ञान नहीं है, तो इससे बड़ा दुख और कोई नहीं हो सकता। तो हमें ये, ये जान लेना चाहिए कि हमें आगे बढ़ने के लिए या इस समाज में रहने के लिए अपनी भाषा के साथ-साथ हिंदी और ऐसी भाषा जो आज विश्व को एक सूत्र में बांधे हुए है या संपर्क भाषा बनी हुई है, उस भाषा को भी सीखना आवश्यक है। तो भाषा से प्रेम करिए और भाषा के साथ बने रहिए और साथ ही साथ हिंदी को आगे बढ़ाते रहिए, क्योंकि हिंदी से मेरी पहचान, हिंदी से तेरी पहचान, हिंदी है जन जन की भाषा, हिंदी से है मेरा मान। धन्यवाद।